ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हर इंसान अच्छे जीवन यापन के लिए कड़ी मेहनत करता है और चाहता है कि उसे जीवन में किसी तरह की कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। लेकिन देखा जाता है कि मेहनत के साथ ही किस्मत के सितारे भी बुलंद होने चाहिए। इसके लिए शास्त्रों में कई उपाय बताए गए हैं जो आपकी परेशानियों को हरने का काम करते हैं और जीवन में बरकत लेकर आते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको उड़द की दाल के कुछ बहुत ही आसान उपाय बताएंगे। यह उपाय आपके भाग्य को चमकाने में आपकी मदद करेंगे। इन उपायों को करने से घर में बरकत आएगी, शनिदेव से संबंधित दोषों से राहत मिलेगी, साथ ही शनि देव की कृपा से दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाएगा। दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्रों में हर दिन का खास महत्व बताया गया है। वहीं किसी भी प्रकार के उपाय और टोटके करने के लिए शनिवार के दिन का सबसे ज्यादा महत्व होता है। शनिवार का दिन शनिदेव और बजरंगबली को समर्पित होता है। साथ ही शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन जो भी उपाय किए जाते हैं वह बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको जो उड़द की दाल के उपाय बताने जा रहे हैं, यह उपाय भी आपको शनिवार के दिन ही करने हैं। दोस्तों, इन उपायों को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और इस वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें, जिससे वह भी इनसे लाभ उठा सकें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, शनिदेव कर्मफल दाता है। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए, शनिदेव की कृपा आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए, साथ ही शनिदेव से संबंधित ढैया, साढ़े साती या महादशा से राहत पाने के लिए शनिवार को आप उड़द की दाल का ये आसान सा उपाय अवश्य करें। उपाय करने के लिए आप साबुत उड़द के चार दाने लें। ध्यान रखें, गिनकर आपको चार दाने लेने हैं। दाने लेने के बाद अब आप इन्हें अपने सिर पर से उल्टा चार बार बारें। ध्यान रखें दोस्तों, आपको यह अपने सिर पर से एंटी क्लॉकवाइज उतारने हैं, यानी कि बाएं से दाएं की तरफ, लेफ्ट से राइट की तरफ आपको यह दाने अपने सिर पर से उतारने हैं। दाने उतारने के बाद अब इन्हें आप कौवों को खिला दें।
कौओं को खिलाने के लिए आप इन दानों को अपने घर की छत पर रख दें। दाने रखने के बाद आप शनिदेव से हाथ जोड़कर शनिदेव से संबंधित दोषों से राहत दिलाने की प्रार्थना करें। अपनी कृपा और आशीर्वाद बनाए रखने की प्रार्थना करें। दोस्तों, यह उपाय आपको लगातार सात शनिवार तक करना है। जैसे जैसे कौए यह दाने खाते जाएंगे, वैसे ही आपके ऊपर से शनि देव से संबंधित दोष भी कम होते चले जाएंगे। इसके अलावा शनि देव से संबंधित दोषों से राहत पाने के लिए, शनि देव की कृपा पाने के लिए शनिवार के दिन आप साबुत उड़द की दाल का दान करें। यह दान आप किसी जरूरतमंद व्यक्ति या हो सके तो किसी अपंग विकलांग व्यक्ति को दान करें। ऐसा करने से शनिदेव अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और शनिदेव से संबंधित दोषों से राहत मिलती है। दोस्तों, जिन लोगों पर शनिदेव से संबंधित दोष होते हैं उनके घर में गरीबी का भी वास हो जाता है। गरीबी से मुक्ति पाने के लिए, शनिदेव की दशा को कम करने के लिए और माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए आप शनिवार की रात को सोते समय अपने पलंग के नीचे अपने सिरहाने की तरफ थोड़ा सा सरसों का तेल रखकर सो जाएं और अगली सुबह उठकर उड़द की दाल को पीसकर आप उड़द की दाल के गुलगुले इस सरसों के तेल में पकाएं। इसलिए दोस्तों, आपको थोड़ा सा सरसों का तेल ही अपने सिरहाने रखकर सोना है जिसमें गुलगुले पक जाएं। आपको कम से कम दो गुलगुले जरूर बनाने हैं। गुलगुले बनाने के बाद अब आप इन गुलगुलों को किसी कुत्ते को खिला दें। दोस्तों, हो सके तो काले रंग के कुत्ते को आप यह गुलगुले खिलाएं। इससे शनिदेव अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाएंगे। ऐसा करने से शनिदेव की दशा कम होती है, साथ ही मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है और मां लक्ष्मी शनिदेव की कृपा से गरीबी से छुटकारा मिलता है। गुलगुले बनाने के बाद जो बचा हुआ सरसों का तेल है उसका आप घर में इस्तेमाल ना करें। उस तेल को आप पीपल के पेड़ के नीचे डाल आएं। दोस्तों, अगर आप कोई कार्य करने चलते हैं और उसमें रुकावट आ जाती है, आपके बनते हुए कार्य भी बिगड़ जाते हैं, आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा, तो दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने के लिए, दुर्भाग्य से छुटकारा पाने के लिए आप ये आसान सा उपाय अवश्य करें। यह उपाय भी आपको शनिवार के दिन से शुरू करना है। उपाय करने के लिए आप साबुत उड़द के दो दाने लें। इन्हें आप किसी पत्तल पर, किसी पत्ते पर या फिर किसी दोने वगैरह में डिस्पोजेबल बाउल में रख लें।
अब इन दानों को रखने के बाद आप इन पर थोड़ा सा दही डाल दें। दही आपको सादा डालना है, ना तो दही में चीनी हो ना ही नमक हो। दही डालने के बाद आप इस पर थोड़ा सा सिंदूर डाल दें। ध्यान रखें, दही झूठा नहीं होना चाहिए। आपको जरा सा दही इसके ऊपर डालना है और दही के ऊपर थोड़ा सा सिंदूर डालना है। आप यह दोना ले जाकर आप शनिवार की शाम को पीपल वृक्ष के नीचे रख आएं। पीपल के नीचे रखकर आप पीपल को प्रणाम करें और सीधे अपने घर आ जाएं। पीछे मुड़कर ना देखें और ना ही रास्ते में किसी से बात करें। इस उपाय को करने से दुर्भाग्य से छुटकारा मिलता है, कार्यों में आ रही रुकावट दूर होती है, भाग्य का साथ मिलने लगता है। इसके साथ ही जीवन में कभी भी दुर्भाग्य का सामना नहीं करना पड़ता। लेकिन यह उपाय आपको लगातार 21 दिन तक करना है और यह भी ध्यान रखना है कि यह उपाय आपको संध्या काल के समय करना है। 21 दिन में आप जो रविवार का दिन आए उसे छोड़ दें और बचे हुए दिनों को आप 21 दिन गिनकर यह उपाय करें। भूलकर भी रविवार के दिन यह उपाय ना करें। दोस्तों, अब जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं, यह उपाय धन वृद्धि के लिए बहुत ही कारगर माना जाता है। धन की कमी अधिकतर सभी के घरों में चली रहती है। इस उपाय को करने से घर में धन की कमी नहीं होती और धन में बरकत होती है। यह उपाय भी आपको शनिवार के दिन करना है। उपाय करने के लिए आप उड़द की दाल को पीसकर दो बड़े बना लें। यह बड़े आपको सरसों के तेल में बनाने हैं। दोस्तों, ध्यान रखें कि यह जो बड़े आप बनाएं, यह धुली हुई उड़द की दाल के ना बनाएं। आपको छिलके वाली उड़द की दाल को पीसकर ही उसके बड़े बनाने हैं। बड़े बनाने के बाद आप इन बड़ों को किसी पत्तल पर रखें। जो पत्तों के पत्तल बन के आते हैं या उनके दोने आते हैं, आप वह लेकर उन पर रख सकते हैं। उन पर रखने से पहले उन्हें पानी से धोकर शुद्ध कर लें और फिर उनके ऊपर यह बड़े रखें। बड़े रखने के बाद अब इन बड़ों पर आप दही डाल दें। इसमें भी आपको बिना नमक या बिना चीनी का दही डालना है और दही झूठा भी ना हो। दही बड़ों पर डालने के बाद अब इन दोनों बड़ों पर आप एक एक चुटकी सिंदूर छिड़क दें। अब शनिवार के दिन सूर्यास्त के समय आप इन बड़ों को लेकर पीपल वृक्ष पर जाएं और पीपल वृक्ष के नीचे इन बड़ों को रखाएं। आपको यह बड़े पीपल वृक्ष की जड़ में रखने हैं।
आपको ध्यान रखना है, सूर्यास्त के समय आपको पीपल वृक्ष का स्पर्श नहीं करना, बस ये बड़े आपको पीपल वृक्ष के नीचे रखकर आने हैं। दोस्तों, यह उपाय आपको लगातार 11 शनिवार तक करना है। यह धन वृद्धि का बहुत ही आसान और असरकारक उपाय माना जाता है। इस उपाय को करने से धन में वृद्धि होती है, घर में बरकत होती है और धन की कोई कमी नहीं रहती। धन पर कोई रुकावट होती है, किसी की नजर लगी होती है तो वह भी हट जाती है। इसलिए आप धन में बरकत के लिए इस उपाय को अवश्य ही करें। इस उपाय को करते समय जब आप बड़े बनाएंगे तो जो सरसों का तेल बचेगा, आप उस तेल को अपने घर में वापस से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई महिला यह उपाय कर रही हैं तो पीरियड के टाइम में जो शनिवार होगा उस पर आप यह उपाय ना करें और अगले शनिवार से फिर आप यह उपाय कर लें। जब आप शुद्ध हो जाएं तब आप इस उपाय को करें। ऐसे करके आप 11 शनिवार गिनें। कोई भी उपाय स्नान करके शुद्ध होकर ही करें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, शनिवार के दिन उड़द की दाल के इन उपायों को कर इनसे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।
Thanks for Watching. Radhe Radhe.